कि वाइचल परदेश की डी नोटिफाइड सुखु की कॉंग्रेस सरकार ज्यादा दिन की महमान नहीं है जिस परकार से सुखु सरकार ने अपने पिछले दस माह मात्र डी नोटिफिकेशन में ही व्यक्ट कर दिये अब वक्त आ गया है कि ऐसा ही सिलसिला परदेश की कॉंग्रेस सरकार का रहा तो परदेश की जनता ही कॉंग्रेस की सरकार को डी नोटिफाइड कर देगी जिस परकार से हिमाचल परदेश के अंदर, चाहे वो मेंगाई का विशे हो, चाहे वो चर्मरा रही कनून वेवस्ता हो, चाहे वो जूती गरंटियों की नाव में जो सप्ता में आये थे, उन गरंटियों में जो खमोशी धारन करके कॉंग्रेस की सरकार बैठी है, ये विशे हो, परदेश की जनता का सवाल परदेश की सुखु सरकार नहीं दे पा रही है, में भाई की बात करने वाली कॉंग्रेस सरकार ने सबसे पहले आते क्या तोफ़ा दिया, कि साथ रपे डीजिल की एक मुस्त कीमत बढ़ाना इससे कौंड वर्ग परभावित हुआ, परदेश की गरीब जनता, गरीबों की कमर तोड इस परकार से कनू, इस परकार से ववस्ता परिवर्टन और यही नहीं, पिछले दस मा के भीतर, जिस परकार से सुखु सरकार के लोग चाहे वो मंत्री मंडल में हो, चाहे कोंग्रेस के नित्रत्त में हो, जिस परकार से उनका आपसी घमसान मचा हुआ है, चाहे कोंग्रेस पार्टी की प्रदेश अध्यक्षा लगातार दिल्ली हाईकमान में, अपनी पीडा और धर्द को वहां व्यांग कर रही है, वहिए कॉंग्रेस पार्टी के पूर्ग प्रदेश अध्यक्ष पहले ही अपनी वेर्ना व्यक्त कर चुके हैं, सुखु सरकार के एक मंत्री कुछ और बोल रहे हैं, दूसरे मंत्री कुछ और बोल रहे हैं और जिस कावरेस में नेता के दम पर जो पूर्व नेता प्रतिपक्ष थे, प्रदेश की सरकार बनाने में काम्याब हुए, बर्तमान में उक्मुक्य मंत्री, उनकी वर्स्तु सिति क्या है, उनको पूरी तरह रायलितिक हाशे पर दकेला हुआ है, इस परकार के जो घटनकरम है, उससे निश्यत तवर पर हिमाचल प्रदेश के विका में असर पड़ा है, और मैं तो यह कहना चाहता हूँ, कि अगर यही स्किती रही, तो हिमाचल प्रदेश की कॉंग्रेस सरकार ज्यादा समय पर प्रदेश की सथा में नहीं टिक सकती है, और ऐसी कमजोर और दिशाहीन सरकार के विरुद्र, जिस परकार पिछले दिनों, इस तरह से वंदर मांट हुई है, इन तमाम विशों को लेकर भारतिय जंता पार्टी और बधायक दल भारतिय इंता पार्टी का स्वयूत नितरतब में इमाचल प्रदेश के अजारों कारेकता 25 स्थमबर 2023 को राजधानी शिमला के विधान सवा में एक विशाल प्रदर्श के रूम में गहराव करेगी, ताकि परदेश की ये सुखु सरकार आने बाले समय में परदेश की जंता के साथ और जोलमना कर सके। आज मुझे इतना ही कहना है।